सो स्टूडेंट्स, जो सबसे मेन प्रॉब्लम बच्चों के बीच रहता है वो होता है कि Self Confidence कैसे अटेन करा जाए, है ना। How to be confident while studying, या आप कोई भी काम कर रहे हो तो ज़रूरी नहीं है सिर्फ ये पढ़ाई के मैटर में आपको बोल रहा हूँ, या आप अपने किसी भी एक्स वाई जेड आपका जो भी फील्ड है आप उसमें इस चीज़ को अप्लाई कर सकते हो। तो अगर आपको अपने अंदर Self Confidence जागरूक करना है, यानी कि एक्टिवेट करना है, और आप लोगों को अपना कॉन्फिडेंस ऐसे दिखाना है कि यू आर द बेस्ट, आपने जो पढ़ा है, आपने जो स्किल्स हैं, आप, आप उस पर कॉन्फिडेंट हो कि हाँ भाई वो स्किल्स आपके डेवलपमेंट में बहुत ही ज़्यादा काम आएंगे। तो Self Confidence की तीन स्टेजेस होती है मात्र, बस तीन स्टेजेस, तीन लेवल। सबसे पहला बच्चा पार्टी, आपको Self Confidence के लिए कंसिस्टेंसी लानी पड़ेगी। कंसिस्टेंसी यानी कि लगातार एक रिदम में, एक फ्लो में कोई आप चीज कर रहे हो, आप पढ़ाई कर रहे हो, आप रोज पढ़ाई करो, आपका ब्रेक नहीं आना चाहिए, कंसिस्टेंट रहने चाहिए आप अपने गोल के लिए। Then after that first step आपका कंसिस्टेंसी। कंसिस्टेंसी के लिए आप लोगों के अंदर डिसिप्लिन होना चाहिए। डिसिप्लिन यानी कि आप लोग किसी भी काम को करें तो आप डिसिप्लिन्ड वे में करें। कंसिस्टेंसी का मतलब ये भी नहीं होता एक दिन आप लोग तीन घंटे पढ़े, दूसरे दिन छः घंटे पढ़े, तीसरे दिन आप एक घंटे पढ़े, आप बोल दो नहीं मैं तो कंसिस्टेंट तो हूं, फिर मेरे अंदर Self Confidence क्यों नहीं बिल्डअप हो रहा, फिर क्यों नहीं मैं अच्छा स्कोर कर पा रहा, फिर क्यों नहीं मैं क्वेश्चन करते वक्त कॉन्फिडेंट रहता। उसके पीछे कारण होता है डिसिप्लिन। बच्चा पार्टी, डिसिप्लिन आपको रोज, कंसिस्टेंसी और डिसिप्लिन में बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। उनको लगता है रोज पढ़ना मतलब कंसिस्टेंसी है, बट एक डिसिप्लिन भी होता है। लाइक आप आज पढ़े हो छः घंटे, कल भी आप पढ़ो छः घंटे, हाँ चलो परसों थक गए तो आप पाँच घंटे पढ़े, उसके नेक्स्ट डे आप में ज़्यादा जोश था आप सात घंटे पढ़े। एक दो घंटे का अंतर आ सकता है, मतलब एक एवरेज स्टडी प्लान बता रहा हूँ, आप अपने वर्किंग आवर्स आप खुद डिसाइड कर सकते हैं जिस भी फील्ड में आप वर्क कर रहे हैं, है ना। तो डिसिप्लिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइस। तो याद रखिएगा, अगर आप डिसिप्लिन क्रिएट करेंगे अपनी लाइफ में, आप जो भी आपका गोल है, आप जिसको अचीव करना चाहते हैं, अगर उसके लिए आप रोज वर्क करेंगे और एक प्रॉपर डिसिप्लिन्ड वे में, तो आप उस डिसिप्लिन से कंसिस्टेंसी पाएंगे। कंसिस्टेंसी यानी कि लगातार एक रिदम में चीज को होना, लगातार कंटिन्यूअस वे में। और जब आप इन दोनों चीजों में एक्सपर्टाइज कर लेंगे या फिर एक अच्छा लेवल अचीव कर लेंगे तो आप Self Confidence अटेन कर लेंगे।
ठीक है ना। आप लोगों ने ये रियल लाइफ में भी देखा होगा। अगर आप एक छोटा सा बच्चा होता है, वो साइकिल चलाना सीख रहा होता है, देखा है किसी को? पहले वो आ, वो वाली साइकिल चलाता है जिसके साथ में दो पीछे वाले दो पहिए छोटे छोटे लगे होते हैं। तो वो क्या करता है, वो डिसिप्लिन्ड मैनर में रोज सीखने की इच्छा होती है उसके अंदर। अच्छा, आप डिसिप्लिन कहाँ से लाए सर? डिसिप्लिन होता है आपकी इच्छा से, है ना। जो आप करना चाह रहे हो, आपके मन में जो है कि हाँ मुझे करना है तो करना है, ठीक है ना, क्लियर है। डिसिप्लिन आता है आपकी इच्छा से, क्लियर है, आपके पसंद से, आप किसी चीज़ से कितना पसंद करते हैं जो आप करना चाह रहे हो, ठीक है ना, मतलब इंटरेस्ट हो आप में। तो वो छोटा सा बच्चा क्या करता है, लगातार साइकिल चलाता है, और वो रोज जब उसमें डिसिप्लिन्ड वे में साइकिल चलाता है तो वो कंसिस्टेंसी पाता है, और एक दिन इतना कॉन्फिडेंट आ जाता है उसे कि वो कहता है पापा को कि ये छोटे छोटे पहिए हटा दो, अब मैं दो पहियों पर साइकिल बहुत कॉन्फिडेंटली चला पाऊंगा। और बाद में तो भाई व्हीलियाँ शीलियाँ पता नहीं क्या क्या मारता है, ठीक है ना। तो एक तरीके से Self Confidence अचीव करने का ये शॉर्ट प्लान तो नहीं कहेंगे, बट एक बहुत ही बेहतरीन प्लान है जिसे कोई भी स्टूडेंट अपनी लाइफ में अप्लाई कर सकता है। चाहे आप सिर्फ पढ़ाई के पर्सपेक्टिव में बात कर रहे हैं, चाहे आप किसी भी एक्स वाई जेड फील्ड की बात कर रहे हैं जिसमें आपका इंटरेस्ट है या जिसमें आप अपना फ्यूचर डेवलप करना चाह रहे हैं, बट कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कमी रह रही है, तो आपको हमेशा याद रखना है थ्री स्टेजेस होती हैं। द वेरी फर्स्ट इज आपको डिसिप्लिन्ड मैनर में तैयारी करनी है उस चीज़ की। सेकेंड इज कंसिस्टेंसी, यानी कि रोज आपको करना है। देन लास्टली आप डेफिनेटली Self Confidence अचीव कर लेंगे अपनी लाइफ में। तो ये तीन चीज़ें हैं जो आप लोग बहुत ही बेहतरीन तरीके से याद रख सकते हैं।